Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams TGTPGTLT KVS NVS में, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग पड़े हुए हैं। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आंसर दिए जा रहे हैं, उसको आप देखना न भूलिएगा। तो दोस्तों, यह सीरीज नंबर 34 है। एंड दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की श्रृंखलाओं पर। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कि चिकित्सा संबंधी गतिविधियों को इस रूप में भी जाना जाता है। तो इसको दोस्तों चिकित्सा संबंधी गतिविधियों को मेडिकल जिम्नास्टिक्स के रूप में भी जाना जाता है। Option number B correct answer यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्व स्वास्थ्य संबंधी दक्षता का भाग नहीं माना जाता है? इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, बॉडी कंपोजिशन, कार्डियोवैस्कुलर स्ट्रेंथ, मांसपेशीय शक्ति, प्रतिक्रिया समय यानी रिएक्शन टाइम। जैसा कि दोस्तों हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस में बॉडी कंपोजिशन, कार्डियोवैस्कुलर स्ट्रेंथ, मांसपेशीय शक्ति यानी कि मस्कुलर स्ट्रेंथ एंड मांसपेशीय सहन शक्ति यानी मस्कुलर एंड्योरेंस आता है। तो दोस्तों ये बॉडी कंपोजिशन, कार्डियोवैस्कुलर स्ट्रेंथ, मांसपेशीय शक्ति, ये तीनों के तीनों आपके स्वास्थ्य संबंधी दक्षता यानी हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के भाग हैं। जबकि ऑप्शन नंबर डी प्रतिक्रिया समय रिएक्शन टाइम ये motor skill related physical fitness का भाग है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वरिष्ठ नागरिकों की हृदय संबंधी दक्षता को मापने के लिए इनमें से कौन सा परीक्षण प्रयोग करेंगे? ऑप्शन है कूपर का 12 मिनट दौड़ परीक्षण, 60 मिनट दौड़, 6 मिनट का पैदल चाल परीक्षण, 8 foot up and go test. दोस्तों यह वरिष्ठ नागरिक नागरिकों की फिजिकल फिटनेस नापने की ये सभी के सभी टेस्ट है, लेकिन इसमें पूछ रहा है वरिष्ठ नागरिकों की हृदय संबंधित दक्षता को मापने के लिए इसमें कौन सा परीक्षण है प्रयोग किया जाता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, 6 मिनट का पैदल चाल परीक्षण, 6 मिनट का पैदल चाल परीक्षण। जबकि 8 foot up and up and go test चपलता यानी एजिलिटी टेस्ट हेतु प्रयोग किया जाता है।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा टेस्ट वरिष्ठ नागरिकों के शरीर के निचले भाग के लचीलेपन को मापता है? ऑप्शन है chair sit and reach test, sit and reach test, back scratch test, आठ foot up and go test. दोस्तों इसमें सही ऑप्शन है नागरिकों के, वयस्क नागरिकों के शरीर के निचले भाग का लचीलापन मापता है chair sit and reach test. Option number A यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिरने के बावजूद युवाओं को कम चोट आने का क्या कारण है? उनकी मांसपेशियां वसायुक्त हैं कि प्रकृति ने उन्हें गिरने वाली तकनीकें दी हैं, कि वे अपने गतिविधियों में अधिक प्राकृतिक हैं, कि उनकी हड्डियां मजबूत बहुत लचीली हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उनकी हड्डियां बहुत लचीली हो जाती हैं इसलिए गिरने पर भी कम चोट लगती है, क्योंकि दोस्तों नियमित योग और उचित व्यायाम से हड्डियां लचीली बनाने में सहायक हो जाते हैं लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शारीरिक पुष्टि के मुख्य घटक हैं? शारीरिक पुष्टि यानी कि फिजिकल फिटनेस, यानी हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के मुख्य घटक इनमें से कौन का है? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, शारीरिक संगठन, मांसपेशीय शक्ति, हृदय वाहिनी सहन क्षमता, लचक यहाँ पे हो जाएगा। शारीरिक संगठन यानी कि बॉडी कंपोजिशन, मांसपेशी शक्ति यानी मस्कुलर स्ट्रेंथ, हृदय सहन क्षमता यानी कार्डियोवैस्कुलर सहन क्षमता एंड लचक फ्लेक्सिबिलिटी। दोस्तों जैसा कि हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस में body composition, muscular strength, cardiovascular endurance, muscular endurance आदि आते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शारीरिक स्वास्थ्य का घटक है? अब तो दोस्तों आपको दिक्कत नहीं होगा, इसमें से आपको छांटना है कौन शारीरिक स्वास्थ्य का घटक है। ऑप्शन है मांसपेशियों की ताकत, संतुलित आहार, नींद, बाहरी व्यक्तित्व। इसमें स्पष्ट नजर आ रहा है यहाँ पे option number A correct answer, मांसपेशियों की ताकत जो है शारीरिक स्वास्थ्य का घटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय वाहिका सहन शक्ति क्षमता होती है। यहाँ पे क्या पूछा है, हृदय वाहिका सहन क्षमता, सहन शक्ति क्षमता यानी कि कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस क्षमता होती है, किसमें होती है दोस्तों? वायवीय शक्ति यह एक वायवीय शक्ति होती है। हृदय वाहिका सहन शक्ति क्षमता यानी कि कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस एक एरोबिक शक्ति होती है, वायवीय शक्ति होती है। यह हृदय एवं फेफड़ों द्वारा शरीर की कार्यरत मांसपेशियों ऊतकों को ऑक्सीजन युक्त रक्त की आपूर्ति करने की योग्यता और मांसपेशियों द्वारा विभिन्न गतिविधियों हेतु ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए ऑक्सीजन का प्रयोग करने की योग्यता से संबंधित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हृदय वाहिनी सहन क्षमता यानी कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस पुष्टि और स्वस्थ संतुलित जीवन शैली का एक घटक है। इनमें से कौन सा हृदय वाहिनी सहन क्षमता का सबसे सही वर्णन करता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे आपको देखना है कि हृदय वाहिनी सहन क्षमता का सबसे सटीक वर्णन कौन करता है, कौन सा ऑप्शन। तो पहला है समय की एक लंबी अवधि के व्यायाम को पूरा करने के लिए हमारे हृदय और फेफड़ों की क्षमता। बी है समय की एक छोटी अवधि के लिए मांसपेशियों का उपयोग करने की क्षमता। सी है बल की वह मात्रा जो एक प्रतिरोध के खिलाफ मांसपेशी डाल सकता है। डी है शरीर के मूवमेंट को जल्दी से बदलने की क्षमता। तो दोस्तों यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा हृदय वाहिनी सहन क्षमता बोला है। यहाँ पे जहाँ पे कार्डियोवैस्कुलर सहन क्षमता हो जाएगा और सहन क्षमता का नाम होगा, वहां पे लंबी अवधि की क्रियाएं आ जाएगी, वायवीय क्षमता आएगी, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में यह क्रियाएं होंगी। तो यहाँ पे option number one A correct answer हो जाएगा। समय की एक लंबी अवधि के व्यायाम को पूरा करने के लिए हमारे हृदय और फेफड़ों की क्षमता ही हृदय वाहिनी सहन क्षमता कहलाती है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एरोबिक क्रिया नहीं है? यहाँ पे ऑप्शन है जॉगिंग, साइकिलिंग, कैलिस्थेनिक्स, परिधि प्रशिक्षण। यहाँ पे दोस्तों छांटना बड़ा मुश्किल है। यहाँ पे जॉगिंग, साइकिलिंग, कैलिस्थेनिक तीनों के तीनों आपके एरोबिक क्रिया के एग्जाम्पल हैं, जबकि परिधि प्रशिक्षण यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जैसे कि दोस्तों एरोबिक का अर्थ होता है ऑक्सीजन के साथ क्रिया। एरोबिक क्रियाओं में हमारे शरीर को अधिक मात्रा में ऊर्जा तथा ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। शरीर की ऑक्सीजन प्रयोग क्षमता कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम पर निर्भर करती है। फेफड़ों, हृदय और रक्त के द्वारा ही हमारे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचती है। लंबी अवधि के व्यायाम में मांसपेशियों को ज्यादा मात्रा में ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। ऑक्सीजन पुष्टि के विकास के लिए साइकिलिंग, जॉगिंग, क्रमबद्ध व्यायाम, कैलिस्थेनिक व्यायाम आदि एरोबिक क्रियाओं में प्रयोग लाई जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शारीरिक व्यायाम जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है कहलाती है। तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो व्यायाम होता है उसे हम एरोबिक व्यायाम कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जो होता है उसे हम क्या कहते हैं? अनएरोबिक व्यायाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन एरोबिक्स नहीं होता है? यहाँ पे आपको छांटना है कौन इसमें एरोबिक्स नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन दिया है क्रमबद्ध व्यायाम, साइकिलिंग, कैलिस्थेनिक्स, यौगिक क्रिया। जैसा कि दोस्तों कई बार रिपीट हो चुका, क्रमबद्ध व्यायाम, साइकिलिंग, कैलिस्थेनिक्स जो है आपके एरोबिक्स व्यायाम में आते हैं, यानी यौगिक क्रिया यहाँ पे नहीं है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शरीर क्रिया कारकों में किससे खेल की क्षमता बहुत हद तक अवधारित होती है? यहाँ पे दोस्तों option number C correct answer हो जाएगा। अत्यधिक ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता जो है खेल की क्षमता बहुत हृदय तक हद तक आधारित होती है, अत्यधिक ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता पर। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों अत्यधिक ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता एरोबिक शक्ति खिलाड़ियों में खेल की क्षमता को बहुत हद तक डिटरमाइन करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से फिटनेस बढ़ाने के लिए एरोबिक गतिविधियों के अंतर्गत नहीं आता है, कौन सा नहीं आता है? इसमें ऑप्शन दिया है धीमी गति चाल में दौड़ना, दोहराई दौड़, साइकिलिंग चलाना, रिदमिक व्यायाम। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप छाट सकते हैं, धीमी चाल में दौड़ना ये एरोबिक व्यायाम में आता है, साइकिलिंग चलाना भी आता है, रिदमिक व्यायाम भी आता है। यहाँ पे option number B correct answer हो जाएगा, ओनली बी ऐसा है जो एरोबिक्स के अंतर्गत नहीं आता है। दोस्तों एरोबिक्स के अंतर्गत एरोबिक्स के अंतर्गत एरोबिक्स नृत्य, फिटनेस के लिए सैर करना, रस्सी कूदना यानी रिदमिक व्यायाम, साइकिलिंग, तैरना, कैलिस्थेनिक व्यायाम आदि आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कार्य जिसमें वह कार्य करने के लिए आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा से कम मात्रा में शरीर ऑक्सीजन की आपूर्ति कर सकता है के रूप में जाना जाता है। यहाँ पे ऑक्सीजन की अनुपस्थिति यानी कम से कम ऑक्सीजन की आपूर्ति की बात कर रहा है दोस्तों। यहाँ पे होगा अवायवीय कार्य यानी अनएरोबिक। अवायवीय का मतलब होता है अनएरोबिक क्रिया, अनएरोबिक का अर्थ होता है ऑक्सीजन के बिना क्रिया, और वायवीय या अनएरोबिक का कार्य में शरीर कार्य के लिए आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा से कम मात्रा में ऑक्सीजन की आपूर्ति करता है।
ऑक्सीजन के बिना का मतलब ये नहीं है दोस्तों कि पूर्ण से एकदम बिना ऑक्सीजन का, यानी कि कम से कम मात्रा में ऑक्सीजन की आपूर्ति में ये काम कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा एरोबिक शक्ति में वृद्धि की जा सकती है? यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है तैराकी, सर्किट प्रशिक्षण, शॉर्ट स्प्रिंट्स, लंबी दौड़। दोस्तों यहाँ पे एरोबिक शक्ति यानी सहनशीलता को विकसित करने की बात कर रहा है। यहाँ पे आपके कंटिन्यूअस इंटरवल रिपीटेशन एवं कंपटीशन मेथड होता है आपका सहनशीलता यानी कि इंड्योरेंस को डेवलप करने के लिए, जिसमें से कंटिन्यूअस मेथड में आपका सर्किट ट्रेनिंग भी आ जाता है। तो एरोबिक शक्ति को वृद्धि करने की जा सकती है आपका सर्किट प्रशिक्षण से। Option number B correct answer हो जाएगा। दोस्तों व्यायाम के समय अधिकतम ऑक्सीजन ग्रहण करने की दर को एरोबिक शक्ति कहते हैं। एरोबिक शक्ति में वृद्धि नियमित रूप से एरोबिक क्रियाओं के प्रयोग द्वारा की जा सकती है, जैसे कि ये व्यायाम या एरोबिक क्रियाएं अनेक प्रकार की हो सकती है, जॉगिंग, रनिंग, साइकिलिंग, नृत्य करना। सर्किट प्रशिक्षण शरीर कंडीशनिंग या प्रतिरोध प्रशिक्षण का एक रूप है जिसमें उच्च तीव्रता के एरोबिक का प्रयोग किया जाता है। इसके द्वारा एरोबिक शक्ति में वृद्धि की जा सकती है सर्किट ट्रेनिंग से। सर्किट ट्रेनिंग की खोज मॉर्गन एम एडमसन ने किया था। ठीक है, किसने किया था? मॉर्गन एम एडमसन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, व्यायाम के समय अधिकतम ऑक्सीजन को ग्रहण करने की दर को कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अधिकतम ऑक्सीजन ग्रहण करने की दर को वी टू मैक्स कहा जाता है, जिसमें अधिकतम ऑक्सीजन ग्रहण किया जाता है, ग्रहण करने की क्षमता को यहाँ पे वो नहीं दिया है। यहाँ पे ऑप्शन एरोबिक शक्ति सही हो जाएगा, option number A correct answer. Next question है, एरोबिक सहन शक्ति वाले व्यायामों में आवश्यक है, क्या आवश्यक है दोस्तों? एरोबिक सहन शक्ति में ऑक्सीजन आवश्यक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित स्पोर्ट्स गतिविधियों में से एक को नामित कीजिए जिससे अनएरोबिक वर्गीकृत नहीं किया जा सकता। यहाँ पे क्या पूछा है कि चार ऑप्शन दिया हुआ है, एक ऑप्शन को ऐसा आपको छांटना है जो अनएरोबिक नहीं है। दोस्तों अनएरोबिक यानी बिना ऑक्सीजन के क्रिया। यहाँ पे 50 मीटर स्प्रिंट है, ये आपका अनएरोबिक क्रिया है। एक स्क्वाट या बेंच प्रेस की पुनरावृत्ति ये भी अनएरोबिक है। भाला फेंकना भी एक अनएरोबिक है, जबकि एक पहाड़ी पर चढ़ना ये एरोबिक क्रिया है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपका अनएरोबिक वर्गीकृत नहीं किया जा सकता।
एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस खिलाड़ी में कार्डियोवैस्कुलर फिटनेस सर्वाधिक होता है, धावक में कि तैराक में कि जिम्नास्ट में कि मैराथन धावक में? दोस्तों जैसा क्वेश्चन आ जाए तो आपको देखना है कि सबसे लंबे समय की क्रिया कौन है। यहाँ पे सबसे लंबे समय की क्रिया है मैराथन धावक, तो यहाँ पे सबसे अधिक कार्डियोवैस्कुलर फिटनेस होगा यहाँ पे मैराथन धावक में। दोस्तों हृदय की काम कर रही पेशियों को रक्त प्रवाहित करने की और इसे उपयोग में लाने की क्षमता हृदय संवहनी क्षमता, सहन क्षमता यानी कार्डियोवैस्कुलर इंड्योरेंस कहलाती है। यह शारीरिक फिटनेस का एक प्रमुख घटक है। इसके कारण लंबी दूरी के धावकों मैराथन धावक में कार्डियोवैस्कुलर फिटनेस सर्वाधिक होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं आपके लिए डेली बेसिस पे वीडियो बना सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नेक्स्ट टाइम नया वीडियो अपलोड करूंगी उसको नोटिफिकेशन आपके ऊपर जाता रहेगा। एंड दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।